हेलो, आज यहाँ पर हम problems on trains देखने वाले हैं। ये टॉपिक है हमारा Speed time and distance का सब टॉपिक है। Speed and time and distance के जो बेसिक्स हैं वो मैंने अपने प्रीवियस लेक्चर्स में पढ़ाए थे। अब मैं problems on trains देख रही हूँ। बेसिकली इसमें हम वो देखने वाले हैं कि किस किस टाइप के प्रॉब्लम्स जो हैं वो ट्रेन के बेसिस पर बनते हैं एग्जाम में, स्पेशली इन प्री एग्जाम्स, क्योंकि जो मेंस में आता है वो डीआई बेस्ड क्वेश्चन होता है। तो अभी मैं सिर्फ बेसिक लेवल पे डिस्कस कर रही हूँ। जैसे ही सारे टॉपिक का बेसिक खत्म हो जाएगा we will move forward toward the base advance. When train is crossing, first is when train is crossing another train, both the trains are moving in opposite direction. जो फर्स्ट टाइप है वो ऐसा है कि हमारी दो ट्रेन्स हैं, एक ट्रेन वन है और एक ट्रेन टू है, ठीक है, और ये दोनों एक दूसरे को क्रॉस कर रही हैं, तो उसका टाइम निकालना होगा हमें कि कितने टाइम में क्रॉस करेंगी। और जब भी ये एक दूसरे को क्रॉस कर रही हैं और अपोजिट डायरेक्शन में है, मींस एक यदि ईस्ट जा रही है और दूसरी वेस्ट जा रही है, that means उनका जो RELATIVE SPEED होगा, RELATIVE SPEED वो हमारा ऐड होगा, और जो लेंथ ऑफ ट्रेन है वो हमेशा ऐड होगी, और ये क्या बनेगा, डिस्टेंस बनेगा कि कितना डिस्टेंस कवर किया वो लेंथ ऑफ ट्रेन बनेगा। अब हम क्वेश्चन पर देखते हैं कि क्वेश्चन में क्या दिया है। तो क्वेश्चन में सबसे पहले दिया हुआ है कि train A of length 200 metre and train B of length 400 metre travelling in opposite direction. तो सबसे पहले जो हमारा यूनिवर्सल फॉर्मूला है, that is speed equal to distance upon time है हमारा यूनिवर्सल फॉर्मूला। अब हम क्या करेंगे, जो लेंथ ऑफ ट्रेन ए क्या दिया है 200 मीटर्स, बी का लेंथ कितना दिया है 400 मीटर्स, टाइम इनको क्रॉस करने में कितना लग रहा है ईच अदर को 15 सेकेंड्स, और ए की जो स्पीड है वो दी है 30 मीटर पर सेकेंड स्पीड दी हुई है। अब हम इसको सॉल्व करते हैं। बी की स्पीड निकालना है तो 30 प्लस एक्स रख लेंगे उसको, डिस्टेंस हमारा दोनों का प्लस हो जाएगा 600 अपॉन 15। जब 15 से 600 को कैंसिल करेंगे तो ये 40 टाइम्स चला जाएगा, और जो x की वैल्यू है 40 में से 30 माइनस हो जाएगा हमारा, सो 10 मीटर पर सेकेंड आ जाएगा। मतलब जो हमारा ट्रेन सेकंड है उसकी स्पीड 10 मीटर पर सेकेंड आ जाएगी। अब हम दूसरे वाले टाइप पे चलते हैं जहां पर है when train 1 and train 2 is crossing each other but travelling in same direction. अब क्या है, ये दोनों क्रॉस तो एक दूसरे को करेंगी but travelling in same direction.
कैसे चल रहे हैं, मतलब कोई ट्रेन है, एक की स्पीड कम होगी दूसरे की ज्यादा होगी तो वो उसको क्रॉस करेंगे या पैरेलली चलेंगी, तो कितना टाइम लगेगा उसको क्रॉस करने में ये देखते हैं। Train A is travelling with the speed of 72 kilometre per hour. Train A की जो स्पीड है वो 72 किलोमीटर पर आवर है। ओके, ट्रेन बी की जो स्पीड है वो हमारी क्या दिया है, 126 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। Crosses each other in 40 second. Time हमारा क्या दिया है, 40 सेकेंड्स। ट्रेन ए की जो लेंथ दी हुई है वो 280 मीटर्स दी हुई है और हमको क्या डिटरमाइन करना है, ट्रेन बी की लेंथ डिटरमाइन करनी है। सबसे पहले क्या होगा, सेम डायरेक्शन में जा रहा है, RELATIVE SPEED क्या होगा, डिफरेंस होगा इन दोनों का। तो जब हम 126, तो 126 में से क्या करेंगे, 72 माइनस कर देंगे, ये हमारा 54 किलोमीटर पर आवर आ जाएगा। और बाकी सारी चीजें जो हमको दी हुई हैं वो हमको क्या दी हुई है, मिनट्स में दी, सेकंड्स में दी हुई है और मीटर में दी है, तो that means हमको 54 किलोमीटर को भी चेंज करना पड़ेगा। तो जब भी हमको मीटर पर सेकंड में कोई चीज को चेंज करना है तो फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो इनका जो RELATIVE SPEED आ गया वो कितना आ गया, 15 मीटर पर सेकंड। अब इसको हम फॉर्मूले में पुट कर देते हैं, speed equal to distance upon time. तो स्पीड हमारी क्या निकल के आए, 15 मीटर पर सेकंड। डिस्टेंस कितना है, 280 प्लस जो बी की लेंथ निकालनी है तो बी की लेंथ और टाइम कितना है 40। तो ये क्या हो जाएगा, 600 इक्वल टू 280 प्लस बी एल। तो जो बी की लेंथ हमारी आ जाएगी 320 मीटर्स। ये समझ में आया? ऐसे ये हम सेकंड टाइप निकाल लेंगे। इसमें सिर्फ हमको ये याद रखना है डायरेक्शन क्या है और किसको क्रॉस कर रहा है। और क्रॉसिंग में जो हमारा डिस्टेंस होगा ना, मतलब जो भी लेंथ दी होगी ना वो तो हमेशा प्लस होगी। सेकंड थर्ड टॉपिक हम जो चलते हैं, मतलब कॉन्सेप्ट है कि कोई भी ट्रेन है वो प्लेटफॉर्म पे क्रॉस कर रही है। Suppose this is platform, this is platform. अब वो ट्रेन यहाँ से आ रही है और यहाँ तक जाएगी, तब वो उसका क्रॉस करना माना जाएगा। तो इस केस में भी क्या होगा, जो डिस्टेंस होगा, डिस्टेंस इज इक्वल टू क्या होगा हमारा, लेंथ ऑफ प्लेटफॉर्म, प्लेटफॉर्म का length plus length of train, दोनों का समेशन होगा, ऐड ही होगा। अब उसके बाद train is travelling with the speed of 108 kilometre. तो जो ट्रेन की स्पीड है हमारी वो कितना है, 108 किलोमीटर। सो इस और कुछ तो है नहीं, 108 kilometre per hour speed of train ये दिया हुआ है। लेंथ ऑफ द ट्रेन क्या दिया हुआ है हमारा, टीएल लिख देते हैं इसको, 200 मीटर।
एंड टाइम कितना ले रहा है, टाइम, टाइम ले रहा है 40 सेकेंड्स। सबसे पहले 108 को किलोमीटर से मीटर पर सेकंड में चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि वो जो हमारी बाकी यूनिट्स हैं वो किसमें दी हुई है, मीटर पर सेकंड में ही दी हुई है। तो 108 को again we will multiply by 5 by 18, 6 time cancel होता है, तो ये कितना हो जाएगा हमारा 30 मीटर पर सेकंड हो जाएगी ट्रेन की स्पीड। अब क्या होगा, 30 मीटर पर सेकंड, इसको जब हम फॉर्मूले में लिखेंगे 200 ट्रेन की लेंथ प्लस प्लेटफॉर्म की लेंथ अभी निकालनी है, और टाइम कितना दिया है फोर फोर्टी मीटर, अ, 40 सेकेंड, तो ये हमारा इधर आ जाएगा 1200 मीटर, 200 प्लस प्लेटफॉर्म, ये माइनस हो जाएगा, तो जो प्लेटफॉर्म की लेंथ है वो हमारी निकल के आएगी 1000 मीटर्स। ये समझ में आ गया कि एक ट्रेन है जब वो प्लेटफॉर्म को क्रॉस करेगी तो कैसे लेंथ निकलेगी। सेकेंड आता है when train is crossing a telephone pole, मतलब ये है कि जो हमारी ट्रेन की लाइन है, suppose this is line of train, यहाँ से ट्रेन ऐसे ऐसे ट्रेवल कर रही है, यहाँ कहीं बीच में एक पोल लगा हुआ है, पोल हो सकता है, मैन हो सकता है, मतलब इस टाइप से कुछ भी हो सकता है, जो एक स्टेशनरी है जिनका कोई लेंथ नहीं है, मतलब उनका डिस्टेंस मेजर हम नहीं कर सकते, तो उस ट्रेन को इस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट को क्रॉस करने में कितना टाइम लगेगा। तो फर्स्ट हमारा है a train is, uh, running with the speed of 50 metre, तो स्पीड हमको डायरेक्ट दिया है 50 metre per second and it crosses a pole in 40 second, means time हमको दिया है 40 सेकेंड। ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है। Find the length of the train, तो डायरेक्ट ही निकल जाएगा। डिस्टेंस इक्वल टू क्या होता है हमारा, distance speed into time. Speed कितना दिया है 50 मीटर पर सेकेंड, डिस्टेंस हमारा क्या हो जाएगा 2000 मीटर्स आ जाएगा। जो ट्रेन की लेंथ है वो हमारी क्या आ जाएगी 2000 मीटर्स हो जाएगी। ये हो गया। नेक्स्ट मूव करते हैं, when a train is crossing a man who is traveling in opposite direction. अब क्या है, ये सपोज हमारा ट्रेन है, ये ऐसे चल रही है, ठीक है, और वो एक मैन को क्रॉस कर रही है जो उसके अपोजिट डायरेक्शन में चल रहा है। दोनों में मूवमेंट है, मतलब दोनों में स्पीड है अपोजिट डायरेक्शन में, that means relative speed हमारी क्या हो जाएगी, add of both the speeds. अब क्या दिया हुआ है, a train is travelling with the speed of 50 metre per second. जो हमारी ट्रेन की स्पीड है टीएस, हम इसको ऐसे लिख लेते हैं, जो ट्रेन की स्पीड है 50 मीटर पर सेकेंड है Man is travelling with the speed, जो मैन की स्पीड है 36 किलोमीटर पर आवर है, ठीक है, in opposite direction. Length of the train, जो ट्रेन की लेंथ है that is 300 metres. Find the time taken by the train to cross. अब इनमें टाइम निकालना है, तो इसमें जब हम देखेंगे डिस्टेंस कितना है हमारा 300, मैन का तो कोई डिस्टेंस होता नहीं है। जब हमारा डिस्टेंस 300 है, यहाँ पे दोनों अपोजिट में है तो 50 प्लस 36। अब क्या होगा, जब ट्रेन भी मीटर पर सेकंड में दिया है और ट्रेन की स्पीड भी दिया है, मतलब ट्रेन की जो लेंथ दी है वो 300 मीटर्स दी है, उसकी स्पीड 50 मीटर पर सेकंड दी है, तो जो मैन की स्पीड है उसको हमको चेंज करना पड़ेगा। 36 5 बाई 18 से मल्टीप्लाई कर देंगे, 10 मीटर पर सेकंड हो जाए इसकी स्पीड, तो ये 10 हो गया। 300 अपॉन 60 5 सेकेंड्स, मतलब ट्रेन को टोटल 5 सेकेंड लगेंगे उस मैन को क्रॉस करने में। Thank you. ये सारे टाइप के क्वेश्चन है जो एग्जाम में बेसिकली ट्रेन से बनते हैं और ये ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, बस लेवल डिफरेंस होता जाता है। और इनको सॉल्व करने का यही तरीका है कि हमको सिर्फ स्पीड का फॉर्मूला याद रखना है, speed equal to distance upon time होता है। Thank you very much.